Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको ऐसे 10 लकी प्लांट्स के बारे में बताऊंगी जिनको घर में लगाना बहुत शुभ माना गया है, जो हमारे घर में पॉजिटिविटी, पीस और वेल्थ को अट्रैक्ट करते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले नंबर पर आता है सबसे पहले नंबर पर आता है तुलसी। ये बहुत ही पावन प्लांट माना जाता है जो भगवान जी को बहुत प्रिय होता है। इसके लिए बेस्ट डायरेक्शन होती है नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन। बस इसका यही ख्याल रखना होता है कि इसके आसपास की जगह साफ़ रखिए और इसे मीडियम सनलाइट प्रोवाइड कीजिए। इस लिस्ट में सेकंड नंबर पर आता है लकी बैम्बू प्लांट, जो पॉजिटिव एनर्जी, लक और पीस को अट्रैक्ट करता है। गिफ्ट ऑप्शन के लिए ये बेस्ट है। वीक में एक बार इसका पानी ज़रूर बदलिए और इसे डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखिए। थ्री लेयर्स वाला बेस्ट माना जाता है और इसको चारों ओर से रेड रिबन से ज़रूर लपेटें। थर्ड नंबर पर आता है पोथोस, जिसे मनी प्लांट भी कहते हैं। यह नेगेटिविटी और फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स को दूर करता है। इसे ब्राइट इनडायरेक्ट सनलाइट में लगाइए और घर में साउथ ईस्ट कॉर्नर इसके लिए बेस्ट माना गया है। इसे ऊपर बेल की तरह चढ़ाना चाहिए। ज़मीन पर फैला हुआ मनी प्लांट शुभ नहीं माना जाता है। इसके मुरझाए हुए पत्ते तुरंत हटा देने चाहिए। नेक्स्ट प्लांट है जेड प्लांट। ये अच्छी हेल्थ के लिए और पॉजिटिव एनर्जी के लिए अपने घर में ज़रूर लगाना चाहिए। इसे मनी ट्री या लकी प्लांट भी कहा जाता है। मेन गेट के पास इसे लगाना शुभ माना जाता है। ये पैसों को चुंबक की तरह अट्रैक्ट करता है, इसलिए शॉप के कैश काउंटर पर भी इसे रखा जाता है। पैसों के लिए इसे साउथ ईस्ट डायरेक्शन में, अच्छी हेल्थ के लिए इसे ईस्ट डायरेक्शन में और नए प्रोजेक्ट के लिए इसे वेस्ट डायरेक्शन में रखना चाहिए। नेक्स्ट है बनाना प्लांट, जो पैसों की कमी और नेगेटिव एनर्जी को दूर करने के लिए घर में लगाया जाता है। इसे घर के नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में लगाना चाहिए और अगर तुलसी प्लांट के पास लगाया जाए तो ये और शुभ माना जाता है। नेक्स्ट प्लांट है पीस लिली। इसे कोबरा प्लांट भी कहा जाता है। ये प्रेम और शांति का प्रतीक माना जाता है। इसे बेडरूम में रखना चाहिए। ये स्ट्रेस और मेंटल हेल्थ के लिए घर में लगाया जाता है। ये बहुत ही लो मेंटेनेंस एयर प्यूरीफायर है और अच्छी हेल्थ और प्रॉस्पेरिटी भी ये हमारे घर में लेकर आता है। इसे बहुत ही कम पानी की ज़रूरत होती है। इस लिस्ट में नेक्स्ट नंबर है रबड़ प्लांट का। इसे लिविंग रूम के साउथ ईस्ट कॉर्नर में रखना चाहिए। बिजनेस में सक्सेस पाने के लिए ये प्लांट बहुत शुभ माना जाता है। इसे डायरेक्ट सनलाइट में बिल्कुल मत रखिए। इसे मीडियम टू ब्राइट लाइट में रखिए और बहुत लेस वाटर दीजिए।
नेक्स्ट है अपराजिता का प्लांट। अपराजिता मतलब जिसे पराजित ना किया जा सके। तो अगर आपका कोई काम काफ़ी लंबे समय से नहीं बन रहा है तो इस प्लांट को अपने घर में लगाएँ, आपको ज़रूर सक्सेस मिलेगी। इसमें पर्पल और वाइट कलर के फ्लावर्स आते हैं, इसे नॉर्थ डायरेक्शन में लगाना चाहिए। नेक्स्ट प्लांट है पारिजात या हरशिंगार। कहते हैं कि ये समुद्र मंथन के दौरान इस धरती पर आया और इसे बेस्ट ब्लड प्यूरीफायर माना गया है। डायबिटीज़ और गठिया की बीमारियों में ये बहुत फ़ायदेमंद है। सुख शांति के लिए इसे घर में लगाया जाता है। जिस घर में बहुत लड़ाई झगड़े होते हैं, उस घर में इसे घर के पिछले भाग में ज़रूर लगाएँ तो काफ़ी फ़ायदा होगा। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.